सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल library. बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए bihar sarkaar है सदा अग्रसर और तैयार।
कक्षा 1 से कक्षा 12 तक के सभी पाठ्य पुस्तक पूरक सामग्री एवं वीडियो अब शिक्षा विभाग bihar sarkaar द्वारा विकसित पोर्टल पर है उपलब्ध।
अध्ययन सामग्री देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथवा एंड्रॉयड मोबाइल पर गूगल playstore से e-lots ऐप डाउनलोड करें।
शिक्षकों, अभिभावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस ई library का।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है, अभी हमारे स्कूल बंद हैं और हम लोग अपनी पढ़ाई mera doordarshan mera vidyalaya के माध्यम से कर रहे हैं। इस कार्यक्रम में हम लोगों के लिए रोज़ाना शाम 4 बजे से 5 बजे class 3 से 5 की पढ़ाई होती है, जहां हम मज़ेदार ढंग से अपनी पढ़ाई करते हैं और नई नई बातें सीखते हैं। साथ ही ज़रूरी बातों को अपनी कॉपी में नोट भी करते हैं। और यह सब होता है अपने मम्मी पापा और घर के अन्य बड़ों के साथ बैठकर। तो तैयार है ना आज भी अपनी कॉपी और कलम के साथ? अब चलिए देखते हैं आज हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। आज हिंदी की कक्षा में फिर खुलेगा कहानियों का खजाना और हम लोग देखेंगे एक कहानी जिसका नाम है मियाओं की चोरी। फिर शब्द के बदले शब्द में हम लोग शब्दों के बारे में समझेंगे। उसके बाद खेलेंगे एक खेल, आवाज़ पहचानो। फिर चलेंगे अपने दोस्त गणित के पास और समझेंगे भिन्नों के सरलतम रूप को। उसके बाद हल करेंगे भाग पहेली को। फिर भाग के कुछ शाब्दिक सवालों को हल करेंगे और समझेंगे संख्याओं के बारे में। उसके बाद अंग्रेजी में सीखेंगे 3 लेटर्स और सबसे अंत में चलेंगे पटना का संजय गांधी जैविक उद्यान और देखेंगे जू शो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की class, थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ।
हेलो दोस्तों, वक्त हो गया है थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई का। नहीं समझे? बस रोज की तरह ही खेल खेल में कुछ सीखने का वक्त हो गया है। मैं तो सब कुछ लेकर तैयार हूँ, आप तैयार हैं? अच्छा, तो दिखाइए आपकी कॉपी कहाँ है और पेंसिल? हाँ, आप भी तैयार हैं। चलिए फिर हम शुरू करते हैं आज की हिंदी की एक कहानी से। उसके बाद आपको पता ही है क्या होगा। उसके बाद हम कुछ हिंदी के कुछ खेल खेलेंगे, फिर गणित पे आएंगे। मगर सबसे पहले शुरू होती है आपके लिए कहानी।
म्याऊं म्याऊं
बिट्टू के काका, जल्दी से जाकर रसोई घर का दरवाजा बंद कीजिए, कहीं बिल्ली ना चली जाए।
हाँ हाँ करता हूँ। यह बिल्ली भी ना, इतना ध्यान रखने के बाद भी कहीं ना कहीं से आ ही जाती है।
म्याऊं म्याऊं
जल्दी जाइए, लगता है दूध की ताक में है।
और हो सकता है कि कोई चूहा भी नजर आ गया हो।
म्याऊं म्याऊं। <laughs>
अच्छा जी, इतनी देर से तुम ही हमें परेशान कर रही हो।
<laughs> और हम भी बिल्ली को देखे बिना उसकी आवाज सुनकर ही परेशान हो गए।
वैसे बिट्टू बिल्कुल बिल्ली जैसी आवाज निकाल लेती है।
मैं तो शेर की आवाज भी निकाल लेती हूँ।
अच्छा, तो जरा निकाल कर दिखाओ।
अभी नहीं काकी, फिर कभी,
फिर कभी क्यों?
क्योंकि अचानक आपको डराने में ज्यादा मजा आएगा।
हा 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 हा।
और तुम्हें पता है, एक बार तो बिल्ली और शेर की आवाज आपस में बदल गई थी।
मतलब?
मतलब बिल्ली की आवाज शेर के पास और शेर की आवाज बिल्ली के पास चली गई थी।
आप भी कैसी बातें करते हैं। इस हिसाब से तो बिल्ली को दहाड़ना चाहिए और शेर को मियाऊं बोलना चाहिए।
हाँ, काकी ने बिल्कुल सही कहा।
बिट्टू के काका, क्या ये सच्ची बात है?
यह तो पता नहीं, हाँ, पर दोनों को अपनी अपनी आवाज वापस जरूर मिल गई थी।
वो कैसे?
वो कैसे मिली, यह जानने के लिए सुनते हैं यह कहानी।
म्याऊं की चोरी। लेखन तान्या लुथर अग्रवाल। चित्रांकन पार्था सेन गुप्ता। अनुवाद रितु सिंह। प्रकाशन प्रथम बुक्स। साभार स्टोरी वीवर।
वेदिका और करण को अपने नाना की झूला कुर्सी पर बैठकर पढ़ने में बहुत मज़ा आता था। एक दिन पन्ने पलटते हुए वेदिका बोली, इस शेर को तो देख करण, कितनी छोटी सी तस्वीर है। वेदिका, वो नाना का शीशा तो लाना जिससे सब बड़ा बड़ा दिखाई देता है, करण ने कहा। शीशा हाथ में आते ही करण उसे आगे पीछे करने लगा, जब तक उसे शेर बहुत बड़ा दिखाई देने लगा। वेदिका देख, शेर तो और बड़ा होता जा रहा है। अरे यह तो हिल भी रहा है करण, वेदिका चिल्लाई। तभी वेदिका और करण ने शीशा नीचे रखा और क्या देखते हैं, वे एक बहुत ही लंबे चौड़े शेर के सामने खड़े हैं। शेर ने अपना बड़ा सा मुंह खोला और बोला, म्याऊं। क्या हुआ शेर भाई, आप बिल्ली की आवाज़ क्यों निकाल रहे हैं? वेदिका ने पूछा। क्या करूं, हुआ यूं कि कल मेरी बहन है ना बिल्ली, हम दोनों झील पर मिले थे। दोनों ने वहां का पानी पिया। बस मुझे उसकी म्याऊं मिल गई और उसे मेरी गरज, शेर ने बताया। यह तो बहुत बुरा हुआ शेर भाई, तुम्हारी बहन बिल्ली कहाँ मिलेगी? करण ने पूछा। किसी पेड़ पर बैठी चिढ़ा रही होगी चिड़ियों को, शेर ने तुनक कर जवाब दिया। चलो वेदिका, शेर भाई को उनकी गरज वापस दिलवाएं, करण बोला। हमारे साथ चलिए शेर भाई, वेदिका ने कहा। तभी उन्हें वह गरज सुनाई दी जिसकी उन्हें तलाश थी, और वह उसे ढूंढने यहाँ वहाँ इधर उधर। आखिर उन्हें बिल्ली मिल ही गई। पेड़ की ऊंची डाल पर बैठी। बिल्ली मौसी, बड़ी भयंकर गरज है तुम्हारी, वेदिका ने कहा। सो तो है, बिल्ली बोली, और शेर को मिल गई मेरी पतली सी म्याऊं, बिल्ली ने कहा। अब तो सारी चिड़ियों और जानवरों को डरा सकती हूँ। सुनो बिल्ली मौसी, शेर भाई को अपनी गरज की ज़रूरत है, उन्हें वापस दे दो ना उनकी गरज, करण ने विनती की।
बोलते हुए करण के मुंह से निकला, आ अच्छू। फिर एक बार और, एक और, कई बार और। बस करो करण, तुम तो मुझे भी आछू। वेदिका की भी छींक निकली। फिर एक बार और, एक और, कई बार और। कोई कुछ कहे इससे पहले सभी छींकने लगे। पहले बिल्ली, फिर शेर, आछू। एक की छींक म्याऊं जैसी, एक की गरज जैसी, फिर एक बार और, एक और, कई बार और। सब एक दूसरे को देखकर सुनू सुनू करने लगे। शेर ने म्याऊं बोलने की कोशिश की तो मुंह से निकली जोरदार दहाड़, और बिल्ली गरजने लगी तो निकली पतली सी म्याऊं। वेदिका ताली बजाकर हंसने लगी। शेर भाई, आपकी गरज तो वापस आ गई। हा हा, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, शेर ने कहा। परंतु बिल्ली खुश ना थी। बिल्ली मौसी, तुम्हारी म्याऊं तो बड़ी मीठी है, करण ने कहा। सच, कितने अच्छे हो तुम, बिल्ली मौसी खिल उठी। वेदिका और करण ने बिल्ली को ध्यान से देखने के लिए अपना शीशा आगे पीछे किया तो वह छोटी और छोटी होती गई। और दोनों ने क्या देखा, वे तो नाना की झूला कुर्सी पर मजे से आगे पीछे झूल रहे थे।
क्यों, कैसी लगी कहानी?
बहुत ही मजेदार और अच्छा हुआ जो दोनों को अपनी अपनी आवाज वापस मिल गई।
काका, मुझे भी ये कहानी बहुत पसंद आई।
बच्चों, बिट्टू और बिट्टू की काकी को तो कहानी बहुत पसंद आई, आपको भी जरूर आई होगी। तो बस यह कहानी अपने दोस्तों और घर के सदस्यों को सुनाइए और प्रश्न बनाकर उन पर चर्चा कीजिए।
कहानी को सुनने में तो खूब मजा आया और उस पर समझ भी बन गई, तो क्यों ना अब एक खेल खेला जाए।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, मजेदार कहानी के बाद मजेदार खेल तो होना ही चाहिए।
जब आप भी मानते हैं तो खोलिए जल्दी से अपने खेल का पिटारा।
जो हुक्म मेरे आका।
<laughs>
तो पेश है खेल जिसका नाम है शब्द के भेद।
दोस्तों, शुरू करते हैं खेल जिसका नाम है शब्द के भेद। चलिए खेलते हैं इस खेल को। इसकी घड़ी चौकोर है तो इसकी हुआ सर्वनाम।
चौकोर विशेषण है जो घड़ी की विशेषता बताता है और घड़ी है संज्ञा। अरे वाह, बिल्कुल ठीक। अब बढ़ते हैं आगे। वह हरी हरी घास खा रही है। वह हुआ सर्वनाम और हरी हरी घास की विशेषता है क्योंकि वो हरी हरी है, तो हरी हरी हुआ विशेषण और घास है संज्ञा। बिल्कुल सही।
Congrats!
अब बढ़ते हैं आगे। तुम्हारी आवाज बहुत सुरीली है। इसमें सर्वनाम है तुम्हारी और विशेषण है बहुत सुरीली। चलिए देखते हैं क्या ये ठीक है।
Well done.
अरे वाह, अब बढ़ते हैं आगे। आरती किसी की निंदा नहीं करती है। तो आरती किसी का नाम है तो हुआ संज्ञा शब्द और सर्वनाम किसी विशेषण। विशेषण इसमें से क्या है? निंदा। चलिए देखते हैं क्या हमने सही अलग किया है या नहीं।
You are brilliant!
अरे वाह, हमने तो सभी को सही अलग किया। अब बढ़ते हैं आगे। तुम और टॉनी लंबी छलांग लगा सकते हो। तो तुम हुआ सर्वनाम, टॉनी किसी का नाम है तो टॉनी है संज्ञा शब्द। लंबी छलांग की विशेषता है तो लंबी हुआ विशेषण। अब देखते हैं क्या हमने सभी को सही वर्गीकृत किया है या नहीं।
You are amazing!
अरे वाह, मजा आ गया सुन के। अब बढ़ते हैं आगे। तुम्हारे पिताजी बहुत क्रोधी हैं। तुम्हारे है सर्वनाम, बहुत विशेषण, पिताजी संज्ञा। देखते हैं क्या हमने सही बताया है या नहीं।
Come on, you can do better. Try again.
ओ, विशेषण हमने गलत बताया है। क्रोधी है पिताजी की विशेषता, क्योंकि पिताजी क्रोधी हैं तो क्रोधी आएगा विशेषण में। अब देखते हैं क्या हमने सही किया है।
You are brilliant!
अरे वाह, अब बिल्कुल सही किया। अब बढ़ते हैं आगे। यह कार पुरानी है। यह कार पुरानी है तो यह है सर्वनाम, कार संज्ञा और पुरानी विशेषण।
चलिए देखते हैं क्या हमने सही बताया है।
Right answer.
अरे वाह, अब बढ़ते हैं आगे। मुझे और अन्नू को बहुत तेज भूख लगी है। तो बच्चों अब बारी है आपकी, आप बताइए कि इसमें से कौन सा शब्द विशेषण है, कौन सा सर्वनाम और कौन सा संज्ञा। क्या कहा? मुझे है सर्वनाम। लीजिए, मैंने मुझे को डाला सर्वनाम में। अन्नू किसी का नाम है, बिल्कुल, तो ये क्या होगा? ये होगा संज्ञा शब्द। बहुत तेज भूख लगी है, तो तेज, तेज होगा विशेषण, क्योंकि वो भूख की विशेषता बता रही है। देखते हैं।
Good job.
अरे वाह, हमने तो बिल्कुल सही किया और आपने मेरी मदद की, तो thank you. अब बढ़ते हैं आगे। खेल हुआ समाप्त। इस खेल को खेलने में खूब मजा आया और बहुत कुछ सीखने को भी मिला। हाँ, आपने भी मेरी खूब मदद की, तो मेरी मदद करने के लिए, मेरे साथ खेलने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
अब बताओ, मजा आया कि नहीं?
हाँ श्रीमान जी, आप कोई खेल करवाएं और मजा ना आए, ऐसा कभी हो सकता है?
काका, मुझे भी खूब पसंद आया ये खेल और संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण पर मेरी अच्छी समझ भी बन गई।
शाबाश।
खेल खेल में सीखना सिखाना हो, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है।
काकी, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा।
तो क्यों ना इसी बात पर एक खेल और हो जाए।
हाँ हाँ, क्यों नहीं।
पर कौन सा?
आइडिया। काका, आप दोनों ने बिल्ली की आवाज को पहचान लिया था,
हाँ, और मैं तो और भी बहुत से जानवर और पक्षियों की आवाज को पहचानता हूँ।
तो क्यों ना आज आवाजों की पहचान का खेल खेला जाए।
ये अच्छा है।
तो शुरू करते हैं खेल आवाज पहचानो।
दोस्तों शुरू करते हैं खेल जिसका नाम है आवाज पहचानो। इस खेल में हमें कुछ आवाजें सुनाई देंगी, बस हमें आवाज को सुनना है और उसे पहचानना है। तो चलिए शुरू करते हैं इस खेल को। यह आवाज तो कबूतर की है। अरे वाह, और यह आवाज है मुर्गे की। ऐसी आवाज तो तब आती है जब मैं ब्रश करती हूँ, तो यह आवाज है सुबह सुबह ब्रश करने की। और बचा ये, तो यह आवाज हुई इसकी। अरे वाह, हमें फूल मिले हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। ये आवाज तो छोटे बच्चे की रोने की है।
यह आवाज है इसकी। यह आवाज है बकरी की। यह आवाज है भालू की। यह आवाज तो गाय की है। ये आवाज है मक्खी के भिनभिनाने की। इस आवाज को तो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पहचाना था। यह आवाज है बकरी की। और यह आवाज है पानी के जहाज की। अब बढ़ते हैं आगे। फूल पाकर बहुत मजा आ रहा है। यह आवाज है इसकी। यह आवाज है मेंढक की। अब आप बताइए कि यह आवाज किसकी है? बिल्कुल सही कहा, यह आवाज तो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पहचानी थी। और यह आवाज है घोड़ों के दौड़ने की। यह आवाज है इसकी। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। यह आवाज है चिड़िया की। यह आवाज है सीटी की। बिल्कुल सही कहा, अक्सर हमें ये सीटी सुनने को मिलती है। यह आवाज है बत्तख की। यह आवाज है सुबह सुबह दांत साफ करने की। अरे वाह, हमें फूल मिले हैं, बहुत बढ़िया। यह आवाज है किसकी? बिल्कुल सही कहा, यह आवाज है बाजे की। और यह आवाज है बकरी की। यह आवाज है इसकी। यह आवाज है बच्चे की रोने की। चलिए फूल लेकर बढ़ते हैं आगे। हाँ, ये आवाज तो शेर की दहाड़ने की है। बिल्कुल सही पहचाना आपने। ये आवाज, इस आवाज को तो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पहचाना था। ये आवाज है मुर्गे की। और यह आवाज है सीटी की।
ऐसी आवाज तो तब सुनाई देती है जब हमारी छत से हवाई जहाज गुजरता है। बिल्कुल सही, ये आवाज है हवाई जहाज की। भाई अभी तक हमने सभी आवाजों को बिल्कुल सही सही पहचाना, तो अभी इस खेल को यहीं रोकते हैं। और आप सबका मेरे साथ खेलने के लिए और मेरा साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ हाँ पता है, खेल को खेलकर खूब मजा आया। बिट्टू, इस खेल को खेलने में तो खूब मजा आया।
हाँ काकी, आपने सभी आवाजों को बिल्कुल सही पहचाना।
बिल्कुल सही कहा बिट्टू, अब तो तुम्हारी काकी भी खेल को अच्छे से खेलने लगी हैं।
बच्चों, काकी ने तो इस खेल को अच्छे से खेला और सभी आवाजों को सही पहचाना। आप भी अलग अलग आवाजें निकालिए और अपने घर के सदस्यों से पहचानने के लिए कहिए। देखना, इस खेल को खेलने में आपको बहुत मजा आने वाला है।
तो दोस्तों, कैसी लगी कहानी आपको? आशा करती हूँ बहुत ही मज़ेदार लगी होगी। चलिए, हिंदी तो हमने सीख ली, अब हमारा गणित की तरफ जाने का वक्त हो गया है। गणित में जो जो सवाल आपको स्क्रीन पर पूछे जाएं, उनके जवाब अपनी कॉपी में लिखने की कोशिश करिएगा, ठीक है? चलिए शुरू करते हैं गणित।
हेलो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं भिन्नों का सरलतम रूप। इसमें के लिए हम आज एक आयत लेते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8, कुल 8 भाग। और इसको अगर हम भिन्न के रूप में लिखेंगे तो हमारे पास हर में आएगा 8। आपको याद है ना कि हर का मतलब होता है कि किसी चीज के कुल कितने भाग हैं। और इन 8 भागों में से हम 1, 2, 3, 4, 4 भाग रंग देते हैं लाल रंग से। तो इसका मतलब हुआ हमारी भिन्न हुई 4/8, यानी कि 4 भाग रंगे हैं लाल रंग से कुल 8 भागों में से। अब इस भिन्न को क्या हम और सरल बना सकते हैं? चलिए देखते हैं कि चित्र में हमारे पास हैं कुल 8 भाग, तो हम ये दो दो भाग आपस में जोड़कर कर देते हैं एक भाग। अगले दो भागों के समूह को भी एक बना देते हैं, उससे अगले दो भागों को भी हमने एक कर दिया और अंतिम दो भागों का भी एक भाग बना दिया। इस तरह अब हमारे पास 8 के बन गए कुल 4 भाग और उसमें से हमने 1 और 2 भाग रंग दिए लाल रंग से। आप ध्यान से देखिए कि ऊपर वाले 4 भाग जो लाल रंग से रंगे हैं और नीचे वाले 2 भाग जो लाल रंग से रंगे हैं वो बिल्कुल बराबर हैं। फर्क बस ये है कि ऊपर 4 भाग थे और नीचे हमने उनके 2 भाग बना दिए हैं। अगर गणित की भाषा में समझें तो हम कह सकते हैं कि हमने भिन्न 4/8 को 2 से भाग कर दिया है और 2 से भाग देने पर हमारे पास आया है 2/4। अगर चित्र भी देखें तो चित्र भी 2/4 ही बता रहा है कि कुल 4 भाग हैं और 2 भाग रंगे हैं लाल रंग से।
आगे बढ़ते हैं। क्या इस 2/4 को और सरल बनाया जा सकता है? जी हाँ, हम फिर से दो भागों को मिलाकर कर देते हैं एक भाग, और अगले दो भागों का भी हमने एक भाग बना दिया। इस तरह अब हमारे पास कुल भाग हो गए 2, और उसमें से हमने एक भाग रंग दिया लाल रंग से, और ये लाल रंग का एक भाग ऊपर वाले रंगे हुए दो भागों के बिल्कुल बराबर है। यानी कि हम 2/4 को इस तरह 1/2, ये 1/2 ही है ना। चलिए देखते हैं। गणित की भाषा में समझे तो हमने 2/4 को फिर से 2 से भाग दे दिया है, और अब हमारे पास, जैसा मैंने पहले कहा, भिन्न बन गई है 1/2। कि आयत के हमारे पास हैं दो भाग और उसका हमने एक भाग रंग दिया है लाल रंग से। क्या अब इसे और सरल किया जा सकता है? नहीं ना। तो इसका मतलब हुआ 1/2 है भिन्न का सरलतम रूप। आप भिन्न के सरलतम रूप अच्छे से समझ गए ना? चलिए आपकी समझ को और मजबूत करते हैं। अगला उदाहरण है 9/15। अब इसे किस अंक या संख्या से भाग करें कि हमारे पास भिन्न का सरलतम रूप आ जाए? क्या हम 2 से भाग कर सकते हैं? चलिए 2 का पहाड़ा देख लेते हैं कि उसमें 9 और 15 आए हैं या नहीं। 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 और 16। यहाँ तो ना तो 9 है और ना ही 15। इसका मतलब है हम 9/15 को 2 से भाग नहीं कर सकते हैं। फिर कौन से अंक के साथ भाग किया जाए? सोचिए, क्या 3 के साथ भाग दिया जा सकता है? चलिए 3 का पहाड़ा देख लेते हैं। 3, 6, 9, 12, 15, 18। अरे वाह, यहाँ तो 3 3 9 और 3 पंजे 15 है, दोनों ही 3 के पहाड़े में हैं। तो इसका मतलब है हम 9/15 को 3 से भाग कर सकते हैं। आपको याद है ना कि हमने पहले सीखा था कि भिन्न का सरलतम रूप बनाने के लिए हम अंश और हर को एक ही अंक के साथ भाग करते हैं, अलग अलग अंकों के साथ भाग नहीं किया जा सकता। तो 9/15 को 3 से भाग करने पर हमारे पास आता है 3/5। क्या 3/5 को आगे और भाग कर सकते हैं? नहीं। तो इसका मतलब 3/5 9/15 का सरलतम रूप है।
उदाहरण है 7/11। अब 7 तो सिर्फ अपने ही पहाड़े में आता है, 7 एकम 7, और 11 भी सिर्फ अपने ही पहाड़े में आता है। और आपको याद होगा कि आपने पढ़ा है कि 7 और 11 दोनों अभाज्य संख्याएं हैं, यानी कि इनके सिर्फ दो ही गुणनखंड होते हैं, एक खुद वो संख्या और उसके अलावा एक। अब 7 और 11 को तो हम अलग अलग भाग कर नहीं सकते हैं, तो इन दोनों को हम सिर्फ एक से भाग कर सकते हैं। और एक से भाग देने के बाद हमारे पास आया 7/11। तो इसका मतलब हुआ कि 7/11 अपने आप में ही सरलतम रूप है। इस भिन्न को और सरल नहीं किया जा सकता, या हम कह सकते हैं कि 7/11 को हम और छोटा नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको भिन्नों का सरलतम रूप अच्छे से समझ आ गया होगा। फिर मिलेंगे, बाय।
हेलो बच्चों, चलो हल करते हैं भाग आकार पहेली। तो पहेली क्या है? भाग आकार पहेली ये रही। अब आपको जहां जहां पर प्रश्नवाचक चिन्ह है वहां बताना है कि कौन सा अंक या संख्या आएगी। शुरुआत करते हैं। सबसे ऊपर वाली पंक्ति को देखिए। 48 में हमें 8 का भाग करना है। कैसे करेंगे? 8 का पहाड़ा पढ़कर। पढ़िए पहाड़ा, कितने बार में 48 आया? ठीक कहा, 48 6 बार में आया, इसलिए हमने इस बक्से पर 6 लिखा। अब दूसरा हल करते हैं। यहाँ देखिए, 6 का भाग हम किस में दे रहे हैं? यहाँ 3 में दे रहे हैं। कितना आएगा? उसके लिए हम 3 का पहाड़ा पढ़ेंगे। 3 एकम 3 और 3 दूनी 6, मतलब इस बक्से पे आया 2। आइए अब हम हल करते हैं इस नीचे वाली पंक्ति को। 12 में किसका भाग दें कि हमें भागफल 2 मिले? कैसे करेंगे बच्चों? 12 को कितने भागों में बांटें कि हर भाग पर 2 आए? सही कहा, हम 12 को 6 से बांटेंगे। 6 एकम 6 और 6 दूनी 12। है ना आसान? अब बताओ किसे हल करें? चलो आओ अब हल करते हैं कॉलम को। 40 का हमें भाग करना है। किसमें करें कि हर भाग पे 2 मिले? बताओ।
बिल्कुल ठीक, आपने तो झट से पहचान लिया। हम 40 का 20 से भाग करेंगे, तभी तो हर भाग पर 2 होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि 20 दूनी 40 होता है। अब हल करते हैं आगे। ऊपर वाली पंक्ति को देखते हैं। 40 में हमें इस बार 8 का भाग देना है। कितना आएगा? 8 का पहाड़ा पढ़ो, 40 से ज्यादा ना हो। कितने बार आप पढ़ो दोस्तों? बिल्कुल ठीक, 8 पंचे 40 यानी 5 बार। अब यहाँ कॉलम पर देखो, 5 का भाग 5 में करो और इस तरह 5 भागित 5 आया 1। यह तो बहुत ही आसान था। अब सिर्फ एक प्रश्नवाचक चिन्ह बचा है जिसे हमें पूरा करना है। 2 भागित 2 बराबर क्या? तो ये भी बहुत आसान है। बिल्कुल ठीक, 2 भागित 2 1 होता है। दोस्तों ये पहेली तो हल हुई। चलो एक और पहेली हल करते हैं, लेकिन इस बार थोड़ा जल्दी, ठीक है? तो भागाकार पहेली नंबर 2 ये है। अब इसे हल करो। शुरुआत सबसे ऊपर वाली पंक्ति से करेंगे। 28 का भाग 7 में 2 कितना आएगा? बिल्कुल ठीक, 7 चौके 28, इसलिए 4। और अब कॉलम में 4 का भाग 2 में 2 कितना आएगा? हाँ 2, क्योंकि 2 दूनी 4। अब बताओ इस पंक्ति में क्या आएगा? 24 का भाग किस में किया जाए कि 2? इसके लिए हम क्या करेंगे? बिल्कुल ठीक, हमें मिलेगा 12, क्योंकि 12 दूनी 24 होता है। अब ऊपर वाली पंक्ति में देखो, 30 का भाग 5 में 2 कितना आएगा? हाँ 5 छक्के 30, इसलिए 6। अच्छा अब बताओ यहाँ क्या आएगा कॉलम में? 6 का भाग 2 में देना है। ठीक पहचाना, 3, क्योंकि 2 तिया 6। और अब बचे हैं सिर्फ 2 प्रश्नवाचक चिन्ह। एक तो ये कॉलम 30 का भाग किसमें देने पर 1, यानी भागफल 1 हो। ठीक कहा, जब 30 का भाग 30 में देंगे तभी हमें भागफल 1 मिलेगा। अब 2 का भाग 1 में देने पर क्या होगा? 2 ही आएगा। इस तरह हमने अपनी दोनों पहेली हल की। फिर मिलेंगे किसी और दिन नई पहेली के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.
हेलो बच्चों, चलिए हल करते हैं भाग के शाब्दिक सवाल। सवाल है, मानसी के पास 565 कंचे थे, उसने 5 बच्चों को बांट दिए। बताओ कि हर एक बच्चे को कितने कंचे मिले। तो सवाल में क्या जानकारी दी है? दिया है कि मानसी के पास 565 कंचे थे और सवाल में क्या पूछा गया है? पूछा है कि हर एक को कितने कंचे मिले। अब हमें करना क्या होगा? गुणा या भाग? हम भाग करेंगे। भाग क्यों? क्योंकि वस्तुओं को लोगों में बराबर बांटना हो तो भाग करते हैं। चलिए तो देखिए सवाल कैसे हल करते हैं। ये रहे कंचे। अब 565 कंचे थे मानसी के पास, जिन्हें हमें कितने बच्चों में बांटना था? 5 बच्चों में। तो यहाँ हमने 5 लिख लिया। अब 5 का पहाड़ा पढ़ना है कि 5 से ज्यादा हो ही ना। तो देखो, जब हम पहाड़ा पढ़ेंगे तो यहाँ 5 कहाँ पर आ रहा है? एक बार पढ़ने पर आ रहा है। ये देखिए, तो एक बार पढ़ने पर 5 आया, इसलिए 5 नीचे लिखा। अब इन्हें घटा देते हैं। 5 से 5 घटाने पर हमें मिल गया 0। और अब क्या करेंगे? अब इस 6 को हम नीचे लिख लेते हैं। इस तरह यहाँ हो गया 6। अब 5 का पहाड़ा फिर से पढ़ना है कि 6 से ज्यादा ना हो, तो फिर से एक बार पढ़ेंगे और फिर से क्या मिलेगा? 5 एकम 5, उसे हमने नीचे लिख लिया। अब घटा देंगे। घटाने पर 6 से 5 घटाओ तो आपको मिलता है 1। और अब इस 5 को भी उतार लेते हैं। अब हो गया 15। 5 का पहाड़ा पढ़ना है कि 15 से ज्यादा ना हो। कितने बार पढ़ेंगे? 3 बार। और 3 बार पढ़ने पर 15 आया, इसलिए नीचे 15 लिख दिया। अब घटाते हैं, तो जब घटाएंगे तो 15 से 15 घटाने पर मिलेगा 0। बिल्कुल सही। इस तरह यह हो गया शेषफल जो कि 0 है और 113 भागफल है, यानी हर एक बच्चे को 113 कंचे मिले। अब आखिरी सवाल, चांदनी के पास 81 गुब्बारे थे, उसने वे गुब्बारे 3 बच्चों को बांट दिए, तो हर एक बच्चे को कितने गुब्बारे मिले? सबसे पहले सवाल में क्या जानकारी दी है वह लिखेंगे। दिया है कि चांदनी के पास 81 गुब्बारे थे और उसने वे गुब्बारे 3 बच्चों को बांट दिए।
और सवाल में क्या पूछा गया है? पूछा गया है कि हर एक बच्चे को कितने गुब्बारे मिले और क्या करना होगा, गुणा या भाग? हाँ, हम भाग करेंगे। भाग क्यों करना है? क्योंकि वस्तुओं को लोगों में बराबर बांटना हो तो भाग करते हैं। सबसे पहले तो 81 लिख लेते हैं और क्योंकि 3 बच्चों को बांटना है तो 3। अब 3 का पहाड़ा पढ़ो कि 8 से ज्यादा ना हो। कितने बार पढ़ेंगे? 3 एकम 3 और 3 दूनी 6। इसलिए हमने पहाड़ा पढ़ा कितने बार? 2 बार और आया 6। अब 8 से 6 घटाते हैं। 8 से 6 घटाने पर 2 मिलता है और फिर इस 1 को हम नीचे लिख लेते हैं। तब कितना हो गया? 21 हो गया। अब 3 का पहाड़ा पढ़ो कि 21 से ज्यादा ना हो, तो 3 का पहाड़ा 7 बार पढ़ने पर 21 मिल जाता है। और अब 21 से 21 घटा देते हैं, तब मिलता है 0। इस तरह शेषफल आया 0 और भागफल आया 27, यानी हर एक बच्चे को 27 गुब्बारे मिले। इसी तरह के मजेदार सवालों के साथ फिर मिलेंगे बच्चों। Bye bye. Hello दोस्तों, आइए अभ्यास के लिए सवाल हल करते हैं। आप अपना कॉपी पेन लेकर बैठिए क्योंकि सवाल आपको हल करना है। सोच समझ के हल कीजिएगा। तो देखिए पहला सवाल क्या है। सवाल है 8/6 का सरलतम रूप लिखिए। सवाल समझ लिया? 8/6 को आपको और अधिक सरल रूप में लिखना है, जैसा कि अभी आपने वीडियो में देखा, उसी तरह इसे करके देखिए। बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। ये रहा अगला सवाल 9/12, इसका सरलतम रूप क्या होगा? इसे हल कीजिए। 9/12 का सरलतम रूप आखिर क्या होगा? अगला सवाल है 3/12 का सरलतम रूप क्या होगा? दोस्तों 3/12 को सरल रूप में कैसे लिखेंगे? और अब अगला सवाल, जांच कीजिए कि क्या 1/2 7/14 का सरलतम रूप है या नहीं। दोस्तों आपको 1/2 7/14 का सरलतम रूप है या नहीं पता करना है। कैसे करेंगे, करके देखिए। अब अगला सवाल, जांच कीजिए कि क्या 3/5 9/16 का सरलतम रूप है या नहीं है। सवाल आपने सुन लिया, एक बार फिर से सुनिए। जांच कीजिए कि क्या 3/5 9/16 का सरलतम रूप है या नहीं। तो आपको 9/16 का सरलतम रूप निकालना है। अगर 3/5 आया तो हाँ, सरलतम रूप है, नहीं तो नहीं। फिर दोस्तों, इसके हल के साथ हम मिलेंगे बाद में। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.
दोस्तों, इस वीडियो को बनाया है प्रथम इन्फोटेक फाउंडेशन ने। इस वीडियो में हम 3 लेटर से बनने वाले शब्द देखेंगे और कुछ शब्द ऐसे भी देखेंगे जिनमें लेटर ए का उच्चारण ए होता है।
Word basket. Hi children, today we are going to revise some 3-letter words that we have learnt in first standard. Let's see the picture and tell its name. Bat, bat. Cat, cat. Cap, cap. Tap, tap. Bag, bag. Children, do you remember any such 3-letter words? Yes, ma'am. Hen, pen, sun, ant, fan, mat. Now let's do another activity. You have to see the picture and match it with the given words. Cat, tap, bat, cap. Now let's match the same words. There are some words written on the basket and some are written on the oranges. Let's match the similar words. Can, can. Sat, sat. Mat, mat. Hat, hat. Man, man. Pan, pan. Bag, bag. Jam, jam. Sad, sad. Has, has. Rat, rat. Had, had. Well done. These are all A sounds words. Its sound is A.
Our next activity will help you to learn more words that has a sound in them. Hi cat, what is that? It is a mat. The fat cat sat on a mat. Here, as you can see, each word has a sound in it. Let's read them. Cat, k-a-t. Fat, f-a-t. Mat, m-a-t. Sat, s-a-t. Let's see the next picture. Hi rat, what is that? It is a bat. A rat has a bat. The bat is in a bag. Now let's read them. Rat, R-A-T. Bat, B-A-T. Bag, B-A-G. Has, H-A-S. Let's see the next picture. Hi Sam, what is that? It is jam. Sam has jam in the can. Let's read the words. Has, H-A-S. Jam, J-A-M. Can, K-A-N. Remember children, sounds help you to form words. So you should learn sounds in each word properly.
तो बच्चों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आज हम लोग शुरू करेंगे जू शो। तो चलिए शुरू करते हैं।
दर्शक जो या बच्चे जो पटना जू नहीं आ पा रहे हैं, हम प्रयास कर रहे हैं कि जू को उन तक पहुंचाया जाए। इसे जू आउटरीच प्रोग्राम भी कहा जाता है। प्रतिदिन जू के अलग अलग इनक्लोजर्स से दर्शकों तक पहुंचने का प्रयास करेंगे और इसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि जितनी भी हम लोगों के पास संसाधन है उसमें अत्यधिक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन और मनोरंजन के लिए जानकारी दी जा सके। और इसी क्रम में आज शुरुआत करते हुए सबसे पहले जिस जानवर का चयन किया गया है जिराफ है। जिराफ के भी ब्रीडिंग में हम काफ़ी तेज़ी से आगे आ रहे हैं और अभी वर्तमान में इंडिया के लगभग 155 जू में हमारा स्थान तीसरे स्तर पे है। विगत साल भी एक जिराफ के बच्चे का जन्म हुआ था, इस साल भी एक जिराफ के बच्चे का जन्म हुआ है और इनकी संख्या बढ़ के 6 हो गई है।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जिराफ मूलतः ये इंडिया में नहीं पाए जाते हैं, ये अफ्रीका के ही जानवर हैं और ये धरती पर पाए जाने वाले सबसे बड़े रूमिनेंट हैं और ये सबसे लंबे जानवर हैं धरती पर पाए जाने वाली। इनका हाइट जो होता है लगभग 14 से 18 फीट तक ये हाइट को अटेंड करते हैं और इनका जो वज़न होता है ये 1200 केजी से लेकर के 1800 केजी तक वेरी करता है। जो फीमेल होती हैं उनका वज़न 1200 केजी तक पाया जाता है, जो एडल्ट मैच्योर मेल हैं उनका 1800 केजी तक होता है। अभी जो पहले ऐसा समझा जाता था कि जिराफ में एक ही स्पीसीज है, पर मोलेकुलर लेवल पर इनका स्टडी करके ऐसा पता चला है कि शायद 5 या 6 स्पीसीज इनके सब स्पीसीज भी हैं जो वर्ल्ड में पाए जाते हैं। पटना जू में भी इस तरह की स्टडी को लिया जाएगा। मैं इनका एक संक्षिप्त इतिहास बताना चाहूँगा कि 2006 में 3 जिराफ को लाया गया था, यूएस से लाया गया था। सृष्टि, विकास और शांति, 3 जिराफ को यहाँ पर लाया गया था और लगातार उसके बाद से इनका प्रजनन होता रहा है और इन जानवरों को एक्सचेंज में भी दूसरे जू को दे करके इसके अदला बदली के तहत दूसरे जानवर भी लाए जाते हैं।
तो आशा करती हूँ बच्चों, आज के episode में आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा। तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। मिलते हैं अगले episode में। बाय बाय बच्चों।
सुनो घंटी बजी स्कूल की, चलो स्कूल तुमको पुकारे।